वेलकम दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि जो हम घरों में waterpump यूज़ करते हैं, वो waterpump में नॉर्मल प्रॉब्लम होने से मोटर ऑन नहीं होती है। तब दोस्तों ये नॉर्मल प्रॉब्लम को सॉल्व करके हम किस तरह से मोटर को ठीक करें। तो दोस्तों मेरे पास में एक waterpump है, ये waterpump सप्लाई देने पर ऑन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों अब दोस्तों ये waterpump में क्या प्रॉब्लम है वो हम आज स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना है कि जहाँ पे हम मोटर को ऑन करने के लिए जो मोटर के केबल को जिस सॉकेट में लगाते हैं वो सॉकेट में पावर आ रही है नहीं, वो हमें चेक कर लेना है। तो दोस्तों ये पावर को चेक करने के लिए हमें टेस्टर की ज़रूरत पड़ेगी। अगर दोस्तों हमारे पास में टेस्टर नहीं है तो हमें हमारे घर में कोई दूसरा इलेक्ट्रिक डिवाइस है उसको लगा के इसमें चेक कर लेना है। तो दोस्तों इस तरह से चेक करने के बाद अगर दोस्तों जो हमारा सॉकेट है पावर सॉकेट, उसमें जो पावर कंप्लीट आ रही होती है तो दोस्तों हमें आगे के स्टेप में जाना है। तो दोस्तों अब आगे हमें क्या करना है कि जो मोटर का पीछे का जो फैन कवर लगा हुआ है वो फैन कवर को निकाल लेना है। और दोस्तों फैन कवर को निकालने के बाद में जो ये पीछे फैन लगा हुआ है वो फैन को हमें इस तरह से घुमा के चेक कर लेना है कि दोस्तों जो मोटर है वो मोटर जाम तो नहीं है ना। कई बार दोस्तों क्या होता है कि मोटर जो आगे का जो पंप है पंप में जंग लग जाने से जाम हो जाती है। तो दोस्तों ये चेक करने पर अगर मोटर हमारी जाम हो तो हमें क्या करना है कि जो मोटर का जहाँ आगे का पंप लग आता है वो पंप की जो पाइप है वहाँ पाइप से पानी डाल देना है पंप के अंदर। और पानी डालने के बाद में दोस्तों मोटर की जो पीछे की साइड है जो जहाँ पे फैन लगा हुआ है वहाँ से हमें ये फैन को हाथ से घुमाना है। तो दोस्तों मोटर अगर जाम होगी पंप की साइड से तो दोस्तों ये फ्री हो जाएगी। पर दोस्तों ये मोटर है, ये मोटर तो बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों अब हमें जो आगे की जो प्रॉब्लम होती है वो प्रॉब्लम को देखना है। तो दोस्तों आगे की जो प्रॉब्लम है अब वो प्रॉब्लम में हमें क्या देखना है कि जो मोटर को हम चलाने के लिए जो केबल का यूज़ करते हुए पावर केबल का, वो केबल को हमें चेक कर लेना है। तो दोस्तों ये केबल को चेक करने के लिए हमें क्या करना है कि जहाँ पे जो कनेक्टर के साथ में केबल के दो वायर जुड़े हुए होते हैं वो वायर में हमें टेस्टर से पहले केबल को पावर में लगाना है और दोस्तों उसके बाद में टेस्टर से इसमें चेक करना है कि इसमें पावर आ रही है कि नहीं आ रही है। और दोस्तों अगर हमारे पास में टेस्टर नहीं है तो हमें क्या करना है कि जो ये वायर है वायर को निकाल के उसमें दूसरा वायर डाल के चेक कर लेना है। तो दोस्तों हम इसमें नया सप्लाई वायर लगा के देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये मोटर में जो पहले पावर सप्लाई के लिए केबल लगा हुआ था उसको मैंने निकाल दिया है। अब दोस्तों मेरे पास में एक दूसरा पावर सप्लाई का केबल है, वो केबल को मैं इसमें जोड़ लेता हूँ। देखिए दोस्तों जो मोटर का सप्लाई वायर है वो सप्लाई वायर हमने चेंज कर लिया। जो पुराना सप्लाई वायर था उसको हमने निकाल दिया है और उसकी जगह पे दूसरा वायर डाल दिया है। तो अब दोस्तों हमें इसको सप्लाई में लगा के चेक कर लेना है कि जो ये सप्लाई वायर चेंज करने के बाद मोटर स्टार्ट होती है या नहीं होती है। तो दोस्तों अब हम इसको सप्लाई में लगा के देख लेते हैं।
तो देखिए दोस्तों, मैंने जो ये मोटर का वायर है उसको सप्लाई में लगा दिए है। अब दोस्तों हम इसकी स्विच ऑन करके देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये स्विच ऑन करने पर भी ये मोटर है, मोटर स्टार्ट नहीं हो रही। तो दोस्तों इसका मतलब कि जो हमारे मोटर का जो वो वायर था केबल, वो सही था, क्योंकि दोस्तों ये वायर को चेंज करने पर भी ये मोटर स्टार्ट नहीं हो रही है। तो दोस्तों अब हमने जो मोटर का जो केबल था वो केबल को भी हमने चेक कर लिए और दोस्तों जो ये मोटर हमारी है वो मोटर एकदम फ्री है, फिर भी दोस्तों ये मोटर स्टार्ट नहीं हो रही है। तो दोस्तों अब हमें लास्ट में जो ये मोटर में कैपेसिटर लगा हुआ कैपेसिटर को चेक करना है। तो दोस्तों ये मोटर में लगा कैपेसिटर है, वो कैपेसिटर को किस तरह से चेक करते हैं वो आप सीखना चाहते हो तो दोस्तों इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है। तो दोस्तों इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ जाके आप ये वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों इसके अलावा आप ये मोटर का कैपेसिटर सही है ख़राब ये चेक करना चाहते हो तो मैं आपको एक ट्रिक दिखा देता हूँ। तो तो दोस्तों कैपेसिटर को डायरेक्ट चेक करने के लिए हमें क्या करना है कि जो मोटर का सप्लाई केबल है उसको सप्लाई में लगाना है। और दोस्तों सप्लाई में लगाने के बाद में हमें ये मोटर का जो पीछे का फ़ैन है उसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस तरह से हमें धक्का देना है। और दोस्तों अगर इस तरह से धक्का देने पर हमारी जो मोटर स्टार्ट हो जाती है तो दोस्तों ये कैपेसिटर ख़राब होता है। और दोस्तों अगर हमारी मोटर स्टार्ट ना हो तो फिर दोस्तों जो मोटर का वाइंडिंग है वो वाइंडिंग ख़राब होता है। तो दोस्तों सबसे पहले हमें जो ये सप्लाई वायर है उसको सॉकेट में लगा देना है और सॉकेट में लगा के उसको स्विच ऑन कर देना है। अब दोस्तों स्विच ऑन करने के बाद हमें स्क्रू ड्राइवर से इस तरह से हमें धक्का देना है। तो देखिए दोस्तों इस तरह से करने पर जो ये मोटर है ये मोटर स्टार्ट हो चुकी है। तो दोस्तों इसका मतलब कि जो हमारी ये मोटर है, मोटर का कैपेसिटर है वो कैपेसिटर बिल्कुल डिस्चार्ज हो चुका है। क्योंकि दोस्तों जब हम मोटर के जो पावर सप्लाई को सप्लाई में लगा के फ़ैन को घुमाते हैं, थोड़ा धक्का देते तो मोटर दोस्तों स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों इस ये कैपेसिटर जब ख़राब हो जाता है पूरा पूरा डिस्चार्ज, तब दोस्तों ये मोटर है मोटर स्टार्ट नहीं होती है। तो दोस्तों इसलिए अब हमें ये जो मोटर का कैपेसिटर है वो कैपेसिटर को हमें निकाल के इसमें दूसरा कैपेसिटर डाल देना है। तो दोस्तों मैं आपको इसमें दूसरा कैपेसिटर डाल के दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना है कि जो मोटर का पुराना कैपेसिटर, पुराने कैपेसिटर को निकाल लेना है और दोस्तों जो इसके जो वायर जुड़े हुए वायर को खोल के अलग कर लेना है। पर दोस्तों कैपेसिटर को अलग करने से पहले हमें देख लेना है कि जो कैपेसिटर के दो वायर है वो मोटर के कौन से वायरों के साथ में जुड़े हुए। तो दोस्तों ये मोटर में देखिए एक कैपेसिटर का वायर रेड वायर के साथ में मोटर के और जो दूसरा वायर है वो ब्लैक वायर के साथ में जोड़ के टैप किया गया है। तो दोस्तों फिर से हमें इस तरह से ही दूसरा कैपेसिटर जोड़े तो इस तरह से हमें जोड़ना है।
तो दोस्तों कैपेसिटर के साथ में जो रेड वायर जुड़ा हो, रेड वायर को जो सप्लाई वायर कनेक्टर में लगा है उसके सामने जोड़ा हुआ है। और दोस्तों जो कैपेसिटर के साथ में ब्लैक वायर जुड़ा था उसमें टैप किया गया था। तो देखिए दोस्तों मैंने मोटर का ये कैपेसिटर कैपेसिटर को अलग कर लिए। अब दोस्तों हमें ये मोटर में दूसरा नया कैपेसिटर डालना है। फिलहाल दोस्तों मेरे पास में एक कैपेसिटर है, वो कैपेसिटर को मैं लगा के आपको ये मोटर को चालू करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये कैपेसिटर को जहाँ पे हमने पहले खोला था वो वायर में मैं लगा देता हूँ एक ब्लैक वायर और दूसरा जो रेड वायर है वो रेड वायर को ये कैपेसिटर के साथ में जोड़ लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों तो मैंने कैपेसिटर को कैपेसिटर को मोटर के ब्लैक और रेड वायर के साथ में जोड़ लिया है। अब दोस्तों जो मोटर का ब्लैक वायर है जो कैपेसिटर के साथ में जुड़ा हुआ है वो वायर को हमें टैप कर लेना है, क्योंकि दोस्तों जब पहले कैपेसिटर था उसमें भी इस तरह से टैप किया हुआ था। और वो दोस्तों जो रेड वायर है कैपेसिटर के साथ में जुड़ा हुआ, वो रेड वायर को हमें जो सप्लाई का वायर जुड़ा हुआ है उसके सामने के साइड में कनेक्टर में जोड़ देना है। दोस्तों जो मोटर में से दो वायर आते हैं जो कैपेसिटर के साथ में जुड़ते हैं, वो दो वायरों में से कोई एक वायर जो कैपेसिटर के साथ में जुड़ा हुआ होता है वो जो हमारे सप्लाई वायर का एक वायर है उसके सामने जुड़ता है। तो दोस्तों हमें ये कैपेसिटर को खोलते टाइम चेक कर लेना कि दोस्तों कौन से कलर का वायर है वो कैपेसिटर के जो सप्लाई वायर है वो सप्लाई वायर के सामने जुड़ा हुआ था। तो देखिए दोस्तों मैंने जो कैपेसिटर कनेक्शन है वो कनेक्शन कंप्लीट कर लिए है। अब दोस्तों हमें ये मोटर को एक बार सप्लाई में लगा के चालू करना है। तो दोस्तों मैं इसको सप्लाई में लगा देता हूँ और दोस्तों ये स्विच है उस स्विच को ऑन करता हूँ। दोस्तों ये स्विच को ऑन करने पर ही जो मोटर है वो मोटर हमारी स्टार्ट हो जानी चाहिए। तो दोस्तों देखिए ये मोटर को ऑन करने पर मोटर बिना धक्का दिए स्टार्ट हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरह से हम जो मोटर का नॉर्मल प्रॉब्लम है वो घर पे ही ठीक कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना। और दोस्तों अगर आपके कोई सुझाव है तो दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि दोस्तों मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।